गुद मॉर्निंग स्टुडेंस, क्लास फाइब सब्चिक्ट हिंदी, 4 सेप्टेमबर 2020 क्लास वर्क, आज का क्लास वर्क है आपके नियारी का बुक से पेज नमबर 34 और स्टोरी है मेरी जिन्देगी का एक तिन 3rd मार्च 1887 में 7 साल की होने वाली थी मैं 7 साल की होने वाली थी इसी दिन मेरी टीचर सूलीवन मेरे घर आई उस दो पहर में अपने घर के बाहर खड़ी थी घर के बाहर खड़ी थी घर में हो रहे हलचन से मुझे लगा आज कुछ खास होने वाला है तवी मुझे पास आते कदमों की आहत महसूस हुई मैंने अपने हाथ आगे बढ़ाए किसी ने मेरे हाथ को थामा मुझे उठाया और गले से लगा लिया अगली सुभ मेरी टीचर सूलीवन ने मुझे एक गुड़िया दी मैं कुछ देर उसके साथ खेलती रही फिर मेरे हाथ पर उन्होंने अपनी उगली फिरा कर डॉल लिखा मुझे उगली के इस खेल में बहुत मजा आया मैं जट उसकी नकल करने लगी जब मैं सही तरीके से उसे कर पाई तो लगभग दोड़ते हुए मैंने सिरिया पाड़ की और अपने मा के पास पहुची अपनी बाह आगे कर उस पर डॉल लिखा मुझे नहीं मालूम था कि मैंने अभी अभी जो लिखा है वो इसे शब्द के हिज्जे है मुझे तो ये भी नहीं मालूम था कि शब्द भी कोई चीज होते है मैं तो हाथ पर एक खास तरह से बस उंगली फिरा रही थी आने वाले दिनों में मैंने इसी तरह कई शब्द सिखे पीन, हैट, काप और कई क्रियाए भी जैसे सिट, स्टेंड, वाक आदी मैंने इन शब्द को बस लिखना सिखा थैंक यू